नमस्कार, आपका स्वागत है Desh-Pardesh Samvad चैनल में। आज हम बात करेंगे उस अमेरिकी रिपोर्ट के बारे में जिसमें दावा किया गया है कि Bharat में मानवाधिकार उल्लंघन की कई घटनाएं हुई हैं और साथ ही लोगों को परेशान भी किया जा रहा है। मानवाधिकारों के उल्लंघन के मुद्दे पर Bharat को उपदेश देता हुआ नजर आ रहा है अमेरिका। जो बाइडन प्रशासन ने सोमवार 20 मार्च को 2022 Country Reports on Human Rights Practice जारी करते हुए Bharat को ज्ञान देने की कोशिश की है। रिपोर्ट में कहा गया कि पिछले साल Bharat में कथित गैरकानूनी हत्याओं, प्रेस की स्वतंत्रता के समक्ष चुनौती, निजता में हस्तक्षेप और धार्मिक तथा जातीय अल्पसंख्यक लोगों को निशाना बनाने वाली हिंसा सहित मानवाधिकारों के उल्लंघन की कई घटनाएं सामने आई हैं। अमेरिकी रिपोर्ट में बताया गया है कि नागरिक संगठनों ने इस बात पर चिंता जताई है कि केंद्र सरकार कई बार मानवाधिकार कार्यकर्ताओं और पत्रकारों को हिरासत में लेने के लिए unlawful एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट का इस्तेमाल करती है। अमेरिकी विदेश मंत्रालय की रिपोर्ट में कहा गया, Bharat के मानवाधिकार कार्यकर्ताओं का कहना है कि बुलडोजरों का इस्तेमाल करके सरकार ऐसे मुसलमानों को निशाना बना रही है जो उसकी नीतियों के आलोचक हैं और उनके घर और आजीविका के साधनों को बर्बाद किया जा रहा है। लोकतंत्र, मानवाधिकार और श्रम से जुड़े मामलों की कार्यवाहक सहायक मंत्री एरिन बार्कले ने मानवाधिकार पर 2022 की देश की रिपोर्ट जारी होने के बाद पत्रकारों से कहा, अमेरिका और Bharat नियमित रूप से लोकतंत्र और मानवाधिकारों के मुद्दों पर उच्च स्तर पर परामर्श करते हैं। हम Bharat से अपने मानवाधिकार दायित्वों और प्रतिबद्धताओं को बनाए रखने के लिए दृढ़ता से आग्रह करते रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। एरिन बार्कले ने कहा, इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। हम नियमित रूप से अमेरिका और Bharat दोनों जगह नागरिक संगठन के संपर्क में रहे हैं ताकि उनके अनुभवों से सीख सकें और हम Bharat सरकार को भी उनसे परामर्श करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। Bharat में 2002 के गुजरात दंगों पर हाल में बीबीसी के एक वृत्तचित्र पर किए गए एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि अमेरिका प्रेस की स्वतंत्रता का समर्थन करना जारी रखेगा। एरिन बार्कले ने कहा, जहां तक बीबीसी मामले की बात है, हम उससे अवगत हैं और हम दुनिया भर में स्वतंत्र मीडिया का समर्थन करते रहेंगे और यही संदेश हमने दिया भी है।
मालूम हो कि पिछले साल ही अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने कहा था कि Bharat में कुछ सरकारी, पुलिस और जेल अधिकारियों द्वारा किए जा रहे मानवाधिकार उल्लंघन पर उनकी सरकार नज़र बनाए हुए है। इस टिप्पणी पर तीखी प्रतिक्रिया हुई थी। विदेश मंत्री डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर ने कड़ा रुख अपनाते हुए कहा कि लोग Bharat के बारे में विचार रखने के हकदार हैं। उन्होंने कहा, हम भी अमेरिका सहित अन्य लोगों के मानवाधिकारों की स्थिति पर अपने विचार रखते हैं। गौर हो कि अमेरिकी दबाव के सामने बेफिक्र और अडिग Bharat कई विवादास्पद मुद्दों पर खुलकर अपनी बात हाल के कुछ वर्षों में रखता रहा है। कुछ हलकों में ऐसा माना जाता रहा है कि Bharat की आलोचना करने से अमेरिका बचने की कोशिश करता है। कुछ विशेषज्ञ ऐसा मानते हैं कि Bharat में अमेरिका को अपने आर्थिक हित नज़र आते हैं और सबसे बड़ी बात, दक्षिण एशिया तथा हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन की धौंस पट्टी को कम करने हेतु अमेरिका चाहता है कि Bharat उसके साथ बना रहे। अमेरिका पर कमोबेश पर उपदेश कुशल बहुतेरे वाली बात पूरी तरह से फिट बैठती है। गन कल्चर हो या रेसिज्म या फिर अमेरिकी पुलिस द्वारा सड़कों पर किया गया थर्ड डिग्री टॉर्चर या फिर एबॉर्शन लॉ, ये सभी मुद्दे ऐसे हैं जिन पर अमेरिका को कटघरे में खड़ा किया जा सकता है। विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन के द्वारा जारी विदेश मंत्रालय की वार्षिक मानवाधिकार Report अमेरिकी कांग्रेस की एक अनिवार्य प्रक्रिया है। Report में दुनिया भर के देशों में मानवाधिकारों की स्थिति पर विवरण दिया जाता है। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।